नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज इस वीडियो में काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में हम बात करने वाले हैं। माता या पिता जब अलग हो जाते हैं, उनके बीच में तलाक, उनके तलाक हो जाता है, डाइवोर्स हो जाता है, तो जो उनके बच्चे होते हैं जिनकी उम्र 18 साल से कम होती है, यानी जो नाबालिग बच्चे होते हैं, तो उनकी संरक्षकता मतलब कि गार्डियनशिप किसके पास जाएगी। इसका क्या मतलब होता है कि जो नाबालिग बच्चे होते हैं उनके जीवन के फैसले कौन लेगा 18 साल तक के होने तक, उनके जीवन के फैसले कौन लेगा, उनकी देखरेख कौन करेगा, उनके इंपॉर्टेंट लाइफ के फैसले कौन लेने वाला है, माता लेगी या पिता लेंगे। तो इसके ऊपर अभी हाल ही में Madras High Court के अंदर एक PIL दर्ज की गई थी, उसमें काफ़ी ज़्यादा ये इशू गरमाया हुआ है, तो उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। डेफिनेटली काफ़ियों ने सोचा होगा कि माता जो है ऑब्वियसली उनके पास अधिकार जाएगा बच्चे का, तो थोड़ा बहुत अपने आप को मतलब कि संयम रखिए, आपको सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि जो धर्म यानी जो रिलीजन है, वहां पर जैसे हिंदू माइनॉरिटी हो गया, हिंदू के अंदर Hindu minority and guardianship act हो गया, ये क्या होता है, या फिर मुस्लिम के अंदर Guardianship Act होता है, उसमें क्या क्या चीजें दी गई हैं, यानी किसमें माता को प्रायोरिटी दी गई है या किसमें पिता को प्रायोरिटी दी गई है, तो सारी बातें जो है हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। साथ ही साथ एक बात और हम जो कवर करने वाले हैं कि वो Guardian और Custody के अंदर क्या फर्क होता है, वो भी हम इसके अंदर देखेंगे। क्लियर? वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ जो है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर हुआ? तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। जैसे कि मैंने कहा था कि Madras High Court के अंदर क्या था, एक PIL दर्ज की गई। उस PIL में मांग की गई थी की गई देखिए जितने भी जो दस्तावेज हैं, सभी के सभी जो दस्तावेज हैं, जहां पर आप पिता का नाम मेंशन करके रखते हैं कि पिता का नाम जरूरी है, वहां पर एक काम करिए, पिता के साथ साथ माता का नाम भी उल्लेख करिए। यानी कि आज तक अगर पिता के नाम पे कोई डॉक्यूमेंट बन रहा था तो अब क्या है, माता के नाम पे भी डॉक्यूमेंट बनना चाहिए। ये PIL के द्वारा मांग की गई थी। ऐसा क्यों हुआ कि अभी ना एक केस आया, उस केस में क्या था, एक सौरभ नाम का एक आ, बच्चा जिसकी 18 साल से उम्र है ऊपर है, तो उसको 7 साल लग गए, उसको 7 साल लग गए अपना पैन कार्ड बनवाने में, अपना पैन कार्ड बनवाने में 7 साल लग गए। क्यों बन लग गए? क्योंकि ये जो सौरभ सिन्हा है, इसकी जो माता है उनका नाम है स्मृति सिन्हा। अब स्मृति सिन्हा अपने पति से बहुत टाइम पहले ही अलग हो गई थी, जब ये बच्चा यानी सौरभ जो था वो 2 साल का था। अब 2 साल का था तो ये सिर्फ और सिर्फ अपनी माँ के साथ रहा, इसने कभी अपने पिता को देखा नहीं। तो इसके जितने भी जो डॉक्यूमेंट थे वो सारे इसको अपनी माता के नाम पे बनाने थे, और इसने बहुत लंबी एक तरीके से कह सकते हैं कि सर्वाइव किया है अपनी माता के नाम को अपने डॉक्यूमेंट में लाने के लिए। बहुत जगह पिता का नाम उल्लेख करवाया जाता था कि आप पिता का नाम बताइए, पिता का नाम बताइए। ये कहता था कि जब मेरे पिता मेरे साथ रहे नहीं, जब मैं अपनी माता के नाम पर बनवाना चाहता हूँ तो उसमें आपत्ति क्या है। तो इसको 7 साल लग गए अपना पैन कार्ड बनवाने में, क्योंकि इनके ऊपर ये कहा गया कि आप पिता का नाम बताइए, पिता का नाम नहीं बता सकते, आपके माता के नाम के ऊपर आपका पैन कार्ड नहीं बन सकता। तो लेकिन ये 7 साल बना, बना कैसे, अभी इसको बता देते हैं। देखिए अभी हाल ही में दिनों में क्या किया गया था, पासपोर्ट और जो पैन कार्ड है उनके नियमों में बदलाव किया गया।
उनके नियमों में बदलाव उनके लिए किया गया जो सिंगल पेरेंट है। सिंगल पेरेंट जो है उनके बच्चे जो हैं वो अपने माता के नाम के ऊपर भी पैन कार्ड या पासपोर्ट बनवा सकते हैं। देखिए, इतना बड़ा चेंज कर दिया गया कि पैन कार्ड और पासपोर्ट में माता के नाम के आधार के ऊपर ही बच्चा बनवा सकता है पासपोर्ट या पैन कार्ड। लेकिन स्कूल की स्कूल की बात करें तो वहां पर जो सर्टिफिकेट है वहां पर आज की डेट में भी पिता के नाम के ऊपर बहुत ज्यादा जोर दिया जाता है और ये काफी दस्तावेजों में दिक्कत आती है और एक परेशान करने वाला मुद्दा बना हुआ है। बावजूद इसके कि यहां पर कितने सारे नियमों में फेरबदल किया गया है कि पासपोर्ट या फिर पैन कार्ड आप बनवा सकते हैं सिर्फ और सिर्फ माता के नाम के ऊपर ही। क्लियर? अभी थोड़ा बहुत हम इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, सिंगल पेरेंट वाले लोग जो पासपोर्ट या कार्ड बनाने जाते हैं उनके लिए कुछ नियम में फेरबदल किए गए थे। जैसे पासपोर्ट के अंदर दिसंबर 2016 में विदेश मंत्रालय ने पासपोर्ट जारी करने वाले नियमों को थोड़ा बहुत लिबरलाइज या फिर कहें कि कुछ नियमों में फेरबदल किए, उनको थोड़ा ओपन कर दिया गया। इसमें क्या किया गया, देखिए 3 सदस्य समिति की सिफारिशें की गई थी। इसमें कौन कौन से शामिल थे? इसमें इस समिति के अंदर शामिल थे विदेश मंत्रालय और महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, ये शामिल थे। इन्होंने चेक किया कि जो तलाक के बाद और गोद लेने के मामलों में बच्चों के लिए पासपोर्ट संबंधी बहुत सारी चिंताएं उनके सामने आ रही थी, उनकी जांच की इन्होंने। अब ये जांच करने के बाद इन्होंने परिवर्तन करी। परिवर्तन क्या किए, जो आवेदक है यानी जो एप्लीकेंट है वो पिता या माता दोनों का विवरण देने की बजाय माता या पिता में से किसी एक का नाम प्रदान कर सकते हैं। यानी इन दोनों में से अगर वो चाहे तो माता के नाम पे अपना पैन कार्ड बनवा सकते हैं या फिर चाहे तो अपने पिता के नाम पे पैन कार्ड बनवा सकते हैं। पिता के नाम पे तो ऑब्वियसली पहले बनता ही आ रहा था। अब इसमें नियम में क्या कर दिया गया, माता के नाम के आधार पे भी आप पैन कार्ड या पासपोर्ट बनवा सकते हैं। अगला क्या किया गया कि नए पासपोर्ट आवेदन फॉर्म में आवेदक को तलाकशुदा होने पर अगर उसने डाइवोर्स दे दिया, अपना या अपने पति या पत्नी का नाम प्रदान करने की आवश्यकता नहीं है और साथ ही तलाक की डिक्री यानी कि ऑफिशियल डॉक्यूमेंट लगाने की कोई जरूरत नहीं है। तो ये नियमों में फेरबदल किए गए दिसंबर 2016 में। क्लियर हुआ। साथ ही साथ पैन कार्ड के अंदर भी 2018 में, नवंबर 2018 में केंद्रीय प्रत्यक्ष बोर्ड यानी central board of direct tax ने भी क्या किया, आयकर नियम उन्नीस सौ बासठ के जो था उसके अंदर संशोधन कर डाला। अब यहां पर संशोधन किया ताकि माता जो एक सिंगल पेरेंट है, पिता के ना होने पर माता के आधार पे भी क्या किया जा सके, पैन कार्ड बनवाया जा सके। तभी उस सौरभ सिन्हा को क्या किया, सात साल लगे, क्योंकि ये नियम 2018 में आया, तब जाके सौरभ सिन्हा का पासपोर्ट या फिर कहें कि पैन कार्ड बन पाया था। अच्छा, नए पैन आवेदन फॉर्म में पिता के साथ माता का नाम भी जरूरत होती है। अब यह आवेदक की इच्छा पर निर्भर है कि उसे अपने पैन कार्ड में माता या पिता में से किसका नाम उसे डलवाना है। क्लियर हो गया यहां पर। अब आगे चलते हैं। अब यहां पर आपको Hindu minority and guardianship act के बारे में बात करेंगे कि दो धर्म है वहां पर, यानी जो रिलीजन है वहां पर कौन Guardian होता है और कौन, मतलब कि अभी आपको एक फर्क बता देते हैं कि कस्टडी और Guardian में फर्क क्या होता है।
देखिए Custody जो होती है वो एक तरीके से आ, जो कोर्ट है वो महिला को यानी अपनी जो माता होती है उसको दे देती है। Custody कोई एक तरीके से इसके अंदर पावर इतनी नहीं होती जितनी Guardianship के अंदर पावर होती है। Custody को ऐसे मानो कि उसके अंदर एक तरीके से माता को सिर्फ और सिर्फ देख रेख के लिए, उसको कुछ एक उम्र के लिए एक टाइम पीरियड होता है उसके अंदर Custody के अंदर कि एक महीने के लिए दे दी, छह महीने के लिए दे दी, या फिर अगर बच्चा छोटा है तो पांच साल के लिए दे दी। तो यहां पर Custody इस तरीके से दी जाती है। लेकिन जो Guardianship होती है बाय नेचुरल होती है। ये जो है वो हिंदू एक्ट के अंदर या फिर कहें कि हिंदू के जो धर्म है उनके अंदर जो नेचुरल जो होता है वो प्रदान की हुई होती है, इसको कोर्ट के द्वारा दिया नहीं जाता और इसके अंदर बहुत ज्यादा पावर होती है Guardianship के अंदर। क्लियर हुआ? अभी थोड़ा बहुत और इसके बारे में बात करेंगे, पहले हम इसके बारे में जान लेते हैं कि देखिए भारतीय कानून नाबालिग यानी Indian law accord superiority to the father in case of guardianship of a minor. मतलब ये बोला गया है कि 18 साल से कम आयु के जो बच्चे हैं उनकी जो Guardianship है वहां पर जो है वो पिता को ज्यादा सुपीरियर यानी फिर प्रायोरिटी ज्यादा दी जाती है एज कंपेयर टू माता के आधार पर। इसका सिंपल शब्दों में अर्थ ये हुआ कि माता जो है और पिता, अगर इनमें से कोई कहे कि मैं बच्चे की देखरेख करना चाहता हूं तो प्रायोरिटी किसको दी जाएगी? पिता को प्रायोरिटी दी जाएगी। क्लियर? और हिंदू के धार्मिक कानून या हिंदू अल्पसंख्यक और संरक्षकता अधिनियम HMGA 1956 के तहत नाबालिग या संपत्ति के संबंध में एक हिंदू नाबालिग या प्राकृतिक अभिभावक पिता होता है तथा उसके बाद माता का अधिकार आता है। इसका मायने मतलब क्या हुआ कि देखिए एक तो कानून के अकॉर्डिंग तो है ही, भारतीय कानून नाबालिग इसके अकॉर्डिंग तो है ही, अगर कानून भी ना चाहे ना तो जो हिंदू एक्ट है, हिंदू HMGA है, इसके तहत भी क्या होता है, जो पिता होता है वो नेचुरल Guardian होता ही होता है, उसको किसी से परमिशन लेके नहीं आनी होती। लेकिन जो Custody होती है वो Custody के लिए माता को परमिशन लेनी होती है। तो Custody के लिए तो माता को परमिशन लेनी होती है और वो Custody कुछ टाइम के लिए होती है, लेकिन Guardianship जो होती है वो अट्ठारह साल तक के होने तक पिता के पास रहती है। सारे फैसले जो वो पिता लेगा। भाई जो भी जीवन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इशू मतलब डिसीजन है वो पिता के द्वारा लिए जाएंगे बच्चे के लिए, लेकिन माता को यहां पर इतनी प्रायोरिटी नहीं दी गई है। I hope so ये चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। फिर यहां पर एक बात बोली गई है कि बशर्ते एक नाबालिग की Custody जिसकी उम्र जिसकी उम्र क्या है पांच साल से कम है, पूरी नहीं हुई है, वो किसके पास जाएगी? मां के पास जाती है। ओके, अब यहां पर ये तो हो गया, हमने समझ लिया हिंदू के बारे में, Hindu act H H G M A के बारे में हमने जान लिया। एक बार जरा हम Muslim Personal Law Shariat अनुप्रयोग अधिनियम उन्नीस सौ सैंतीस के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए Muslim Personal Law Shariat Application Act 1937 में क्या बोला गया है, इसके अंदर भी जो संरक्षकता है यानी Guardianship है, इसमें जो शरीयत या धार्मिक कानून लागू होगा और इसके अकॉर्डिंग क्या कहा गया है, पिता को प्रायोरिटी दी गई है, यानी हिंदू और मुस्लिम इन दोनों के अंदर पिता को ही प्रायोरिटी दी गई है, दोनों ही Guardian बनेंगे, दोनों ही फैसले लेंगे। सबसे पहले माता जो है वो बाद में आएगी। क्लियर? पिता के बाद में आएगी माता, ये दोनों धर्मों में ये बात बोली गई है। क्लियर? अब यहां पर पिता जो है क्या कहा जाता है कि सात साल की उम्र तक जो बच्चा है वो सात साल की उम्र तक, मतलब कि वो कम उम्र में, जैसे हिंदू में क्या था पांच साल की, पांच साल तक बच्चा नहीं हो जाता, उसकी उम्र पांच साल से कम है या पांच साल तक है, तो वो तो माता के पास कस्टडी के तौर पर रहेगा। क्लियर। उसके बाद उसका Guardian कौन बनेगा? देखिए Guardian तो वो शुरुआत से ही होता है, Guardian तो पिता जो शुरुआत से ही होता है, लेकिन पांच साल तक कस्टडी के तौर पर कौन रखेगा? माता रखेंगी। यहां पर यह बोला गया कि सात साल की उम्र तक, सात साल की उम्र तक जो लड़का है और जो लड़की जो प्रौढ़ यानी पुबर्टी यानी बोले तो एक यौवन अवस्था जब तक प्राप्त नहीं कर लेती तब तक वो माता के साथ रहती है। क्लियर। अब यहां पर जो है मुस्लिम कानून अभिरक्षा या हिजानत की एक अवधारणा में कहा गया है कि बच्चा कल्याण सर्वोपरि है, यानी इसमें बोला गया है कि मुस्लिम धर्म में जो बच्चा होता है उसकी वेलफेयर सबसे ऊपर रखी जाती है। इसलिए क्या होता है कि कानून जो मुस्लिम कानून बाल्यावस्था यानी टेंडर ईयर में बच्चे की कस्टडी के मामले में पिता के स्थान पर माता को वरीयता दी जाती है, यानी कस्टडी किसके पास जाती है? माता के पास जाती है। जैसा कि अभी मैंने बोला ना, ये पांच साल और ये सात साल, ये कस्टडी की ही बात तो कर रहे हैं कि किसके पास जाएगी, वो पिता के पास, वो माता के पास जाएगी। ये दोनों धर्मों में बात बोली गई है कि यहाँ पर हिंदुइज्म में क्या है, पांच साल के लिए मतलब बच्चा जो होता है पांच साल से कम होता है तो किसके पास चली जाएगी? माता के पास कस्टडी चली जाएगी। यहाँ पर भी कस्टडी की बात की गई है, दोनों के अंदर कस्टडी की बात की है, गार्डियनशिप की कहीं पर भी बात नहीं गई है। गार्डियनशिप पे प्रायोरिटी किसको जा रही है? पिता को दी जा रही है। गार्डियनशिप पे पावर जो होती है वो ज्यादा होती है एज कंपेयर टू कस्टडी में। कस्टडी में टाइम पीरियड होता है, एक महीना, दो महीना, सात साल। ये देखिए सात साल के लिए बाद, सात साल के बाद गार्डियनशिप किसके पास चली जाएगी? भाई पिता के पास चली जाएगी। तो ये हो गया हमारे सामने। अब क्या हुआ, काफी ज्यादा इसके ऊपर विवाद क्रिएट हुआ था कि भाई क्यों माता के ऊपर क्यों नहीं जा रहे भाई, ये तो कहीं ना कहीं आर्टिकल चौदह का उल्लंघन किया जा रहा है, फंडामेंटल राइट का उल्लंघन किया जा रहा है कि जहां पर आप जेंडर इनइक्वालिटी कर रहे हो, भाई आप एक पिता को ज्यादा प्रायोरिटी दे रहे हो, माता को प्रायोरिटी नहीं दे रहे हो। तो यहां पर क्या हुआ था, वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में, ये ध्यान रखना ना, गीता हरिहरन वर्सेस भारतीय रिजर्व बैंक मामले में जो सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा ही ऐतिहासिक फैसला दिया था, लेकिन पार्शली थोड़ा बहुत राहत दे रहा था, पूर्ण रूप से राहत नहीं दी, हाफ तरीके से इसने राहत दे दी थी इस फैसले ने। कैसे? देखिए HMGA के अंदर क्या था, बात बोली गई कि आर्टिकल 14 का उल्लंघन हो रहा है, फंडामेंटल राइट का उल्लंघन हो रहा है। जहां पर फंडामेंटल राइट का उल्लंघन होगा वहां पर सुप्रीम कोर्ट की एंट्री होगी ही होगी। तो सुप्रीम कोर्ट ने एंट्री मार ली यहां पर। तो यहां पर बोला गया है आर्टिकल 14 में कि देखिए आप जो है यहां पर लैंगिक समानता के गारंटी का उल्लंघन कर रहे हो, जहां पर आपको बोला गया है कि कानून के सामने सब एक समान होंगे, लेकिन आप तो यहाँ पर माता पिता के बीच में ही मतलब कि जेंडर के आधार के ऊपर ही आपने भेदभाव कर डाला, तो भेदभाव कर डाला तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट को एंट्री करनी पड़ गई। क्लियर। तो यहां पर क्या किया गया, तो सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर थोड़ी बहुत राहत ये दे दी। जैसे मैंने बोला ना कि पिता के बाद माता का नाम आता है। तो यहां पर सुप्रीम कोर्ट ने इस बाद शब्द का मतलब बताया। इस बाद शब्द का मतलब यह बताया कि ऐसा नहीं है कि पिता उसका जीवन काल ही खत्म हो गया हो तब जो है वो माता आएगी, नहीं भाई, ऐसा नहीं हो सकता। बाद का मतलब है पिता अगर एब्सेंट है, वह है ही नहीं, वो चला गया कहीं पर, तुम्हें छोड़कर जा चुका है, वहां पर जो है प्रायोरिटी जो है वो फिर किसको चली जाएगी, माता को चली जाएगी, और गार्डियनशिप किसके पास चली जाएगी, माता के पास चली जाएगी। लेकिन अगर पिता और माता दोनों ही मौजूद हैं वहां पर प्रायोरिटी पिता को जाएगी। ध्यान रखना इस चीज को, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। लेकिन यहां पर भी देखा जाए तो प्रायोरिटी तो किसको गई है, पिता को ही, पिता को ही तो गई है, माता को तो अभी भी नहीं गई। ये तो थोड़ा बहुत बाद शब्द को, इस शब्द को डिफाइन किया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि अगर पिता नहीं है या तो उनकी डेथ हो गई है, डेथ भी नहीं, अगर वो एब्सेंट है, वो है ही नहीं, किसी और के साथ है, किसी और से शादी कर ली है, धर्म में धर्म कन्वर्ट कर लिया है या फिर कहीं चले गए हैं, वो आ ही नहीं रहे, तो यहां पर जो है फिर उसके बाद जो प्रायोरिटी वो माता को जाएगी। अगर दोनों ही मौजूद हैं तो पिता को जाएगी प्रायोरिटी। क्लियर हुआ? अच्छा, यहां पर इस फैसले के बाद भी देखिए, इससे यही पता चलता है ना, निर्णय में माता पिता दोनों को समान अभिभावक के रूप में मान्यता देने में विफल रहा। मतलब कहीं पर भी एक समान लेवल पे तो लेके नहीं है, अभी भी कहीं ना कहीं पिता को प्रायोरिटी थी। लेकिन कहा जाता है कि ये ये जो नियम या फिर जो फैसला था वो पार्शियली रिलीफ दे रहा था कहीं ना कहीं। तो आप सोचो कि पिता की मृत्यु को इन्होंने बाद शब्द को तो डिफाइन करके दिया ना, तो यहां पर बोला गया ये जो फैसला था वो काफी अदालतों के लिए एक तरीके से मिसाल कायम करता है। लेकिन HMGA में कहीं पर भी कोई संशोधन नहीं किया गया। ओके, अब भारतीय विधि आयोग, देखिए लॉ कमीशन ऑफ इंडिया 2015 में, मई 2015 में अपनी एक दो सौ सत्तावनवीं रिपोर्ट पेश की और इस रिपोर्ट के अंदर इन्होंने रिफॉर्म की मांग की थी, guardianship, reform in guardianship and custody law in India. ये जो बात बोली गई, इन्होंने कहा कि कुछ सुधार किए जाने चाहिए, किसमें, जो दो सौ सत्तावनवीं जो रिपोर्ट थी लॉ कमीशन ऑफ इंडिया की, उसमें इन्होंने बोला गया कि जो आप प्रायोरिटी यानी प्रायोरिटी जो आप एक पेरेंट को दे रहे हो दूसरे पेरेंट के ऊपर, आप इसको खत्म कर लीजिए, इसको बिल्कुल खत्म करना होगा। साथ ही साथ आपने जो एक नेचुरल जो नेचुरल जो नेचुरल Guardian की जो बात की ना, नेचुरल जो Guardian की जो आपने बात की जिसमें बोला गया है कि पिता जो है वो नेचुरल Guardian होता है, दोनों ही धर्म के अकॉर्डिंग, मतलब हिंदुइज्म की बात कर लो या मुस्लिम की बात कर लो, उन दोनों में देखिए एक जो हिंदू एक्ट जो मैंने आप लोगों को अभी पढ़ाया ना, उसमें कौन कौन आते हैं, उसमें आते हैं सिख भी, उसमें आते हैं जैन भी, उसमें आते हैं बौद्ध भी, ध्यान रखना इस चीज में, इसमें ये आ जाते हैं। अब यहाँ पर जो बोला गया कि जो ये जो हिंदू एक्ट हो गया या फिर जो मुस्लिम एक्ट हो गया, इसके अंदर जो नेचुरल Guardian जो होते हैं वो पिता होते हैं, इन्होंने बोल रखा है, इनको किसी कोर्ट के पास जाने की जरूरत नहीं होती कि हम गार्डियनशिप लेंगे, इनको तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर दी जाती है क्योंकि ये हिंदू उस एक्ट में आते हैं यहाँ पर।
लेकिन इन्होंने बोला कि आप ये जो नेचुरल Guardian का जो उल्लेख किया गया है कि माता पिता को मिलनी चाहिए, यहाँ पर आप एक काम करिए, आप माता को भी ऐड करिए कि नेचुरल Guardian कौन होगी, वो माता भी हो सकती है। यानी उसके ब्रॉड फैसले, जीवन जिनके जो लाइफ के जो फैसले हैं बच्चे के, वो माता भी ले सकती है, बजाय कि पिता जो फैसले ले रहा है। ओके, यहाँ पर साथ ही साथ इसमें बोला गया कि एच एच एम जी के अंदर, एम एच एम जी ए के अंदर संशोधन किया जाना चाहिए कि भाई यहाँ पर जो है माता जो है वो उसको भी अधिकार दिया जाए, वो भी Guardian बन सके एक बच्चे का, उसके प्रॉपर्टी के अधिकार को वो संभाल सके। तो ये बात बोली गई लॉ कमीशन ऑफ इंडिया के दो सौ सत्तावनवीं रिपोर्ट के अंदर, जो मई 2015 के अंदर दी गई थी। अच्छा, इसमें चिंताएं क्या हैं, प्रमुख इश्यूज क्या हैं, कंसर्न क्या हैं। देखिए, हालांकि जो विवाहिक विवाद में न्यायालय क्या करता है, कोर्ट क्या करता है, बच्चे की कस्टडी जो है वो माँ को तो दे देते हैं, लेकिन कस्टडी और गार्डियनशिप में फर्क होता है। कस्टडी में पावर कम है, गार्डियनशिप में पावर अधिक है। कस्टडी जो है वो कुछ टाइम के लिए दी जाती है और इसके अंदर क्या होता है, माँ जो है वो उस बच्चे की देख रेख ही कर सकती है, उससे रिलेटेड जीवन के फैसले वो नहीं ले सकती। अगर इसके पास, माइनर के पास कोई संपत्ति है, संपत्ति से रिलेटेड कोई भी पावर जो है वो माँ के पास नहीं जाती है। क्लियर। परंतु कानून में संरक्षकता यानी गार्डियनशिप मुख्य रूप से अभी भी पिता के पास ही है। और ये जो चीज देखें, यानी कि कस्टडी आप माँ को दे रहे हो और गार्डियनशिप किसके पास है, पिता के पास है, तो ये विरोधाभास इस बात का प्रकाश डालता है कि माता को जो है वो देखभाल करने के लिए एक ऐसा माना जा रहा है कि वो देखभाल के रूप में ही है, लेकिन बच्चे के लिए जो निर्णय लेने वाली बात आती है उसके रूप में सिर्फ पिता ही आ रहे हैं। यानी देखभाल कर रही है माता, अगर निर्णय लेने की बात आए तो पिता आ जाता है वहां पर। तो ये जो है वो काफी ज्यादा एक कंसर्न है। अब आगे की राह क्या है कि क्या कर सकते हैं। देखिए, अभी जो है इसके अंदर कोई भी एच जी एम ए के अंदर कोई भी संशोधन हुआ नहीं है। अभी भी जो है वो पिता Guardian है, क्लियर, माता पिता के बाद आएगी, क्लियर। यहाँ पर तो बोला गया है कि देखिए विभिन्न सरकारी विभागों में एक जो बाद शब्द को जो उल्लेख किया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, एटलीस्ट वहां पर, या फिर जितने भी नियम जो अपडेट कर दिए गए हैं कि जो पैन कार्ड है, जो PAN कार्ड है या फिर कहें जो पासपोर्ट है, वहां पर इस चीज को बताया जाए सभी विभाग के अंदर कि इनके अंदर संशोधन किया जा चुका है, इनके अंदर नियम बना चुके हैं, और इस बाद शब्द को भी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बताया जा चुका है कि कौन इस बाद के बाद आने वाला है। यानी कि बाद शब्द का मतलब क्या है कि मृत्यु के बाद नहीं, पिता की अनुपस्थिति के बाद माता को चुना जाएगा। तो बोला गया है कि देखिए जितने भी सरकारी विभाग हैं उनको सुनिश्चित करने के लिए अपने नियमों में सक्रिय रूप से संशोधन करना चाहिए कि वे गीता हरिहरन फैसले का अनुरूप करें, क्योंकि कानून में संशोधन एक बहुत बड़ी चुनौती और एक बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है। जब तक ऐसा नहीं होता तब तक लोगों को राहत देने के लिए अदालतों के चक्कर लगाना ही पड़ेगा भाई। तो ये हो जाता है आपके सामने जो कि इशू था कि माता पिता के बाद, माता पिता जब अलग हो जाते हैं तो बच्चे की कस्टडी, गार्डियनशिप ये किसके पास जाने वाली है। आई होप सो ये सारे डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। रिलीजन से भी आपके इन सब चीज़ों को मैंने बता दिया है। तो मुझे कैसे बताएंगे आपके डाउट क्लियर हुए हैं, तो लाइक जो है वो आप कर सकते हैं इस वीडियो को, उससे मुझे पता चल जाएगा। साथ ही साथ सब्सक्राइब कर सकते हैं, उससे तो मैं श्योर हो जाऊँगा कि आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ गया। पीडीएफ जो है वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो ये देखिए इतना बड़ा ये जो शेयर लिखा है ना, तो शेयर कर दीजिए वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी। Thank you for watching this video.